अस्सलाम class, welcome to the class बेटे। आज ये आपका इंग्लिश का लेक्चर है और पेज नंबर सिक्सटी थ्री आपकी बुक का जो चैप्टर हम कर रहे हैं यूनिट ट्वेल्व लेसन थ्री, ये उसका एक्सरसाइज है उसकी। रीडिंग और डिक्टेशन हम कर चुके हैं, तो अभी इसकी एक्सरसाइज पे आते हैं। ये आपको I believe कि आती होगी, आपको ख़ुद से आती होगी और आप इसे ख़ुद से कर लेंगे। तो पहले रब्बी ज़िदनी इल्मा से शुरू करते हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमा। ओके जी बेटे, सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री आपने करना है, which is mark the the sentences true and false. So people will definitely live on the live on the moon in future. ऐसा हमने कहीं रीडिंग में पढ़ा है कि जो लोग हैं वो मून पे रहने लग जाएंगे? नो, क्योंकि हमने पढ़ा है कि लाइफ पॉसिबल ही नहीं है और अगर हुई भी तो लोग नहीं रह सकेंगे, कोई स्मॉल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हैं, सिर्फ वही रह पाएंगे अगर हुए भी तो। इंटेलिजेंट लाइफ लाइक ह्यूमंस वहाँ पर एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे। This is false. We shall find large creatures on some of the planets. हम आ, कभी ऐसा होगा कि हम कोई बड़ी क्रिएचर लाइक ह्यूमंस या डायनासोर्स या कोई बड़े एनिमल्स की तरह की कोई क्रिएचर ढूंढ पाएंगे किसी प्लानट पे? बेटे नहीं, this is also false. People in towns will be able to borrow one of the new electric cars. ये पॉसिबल है, हाँ जी बिल्कुल, कि जो लोग हैं टाउन्स में रहते हैं वो क्या कर सकेंगे, इलेक्ट्रिक कार्स को बोरो कर सकेंगे, क्योंकि हम इलेक्ट्रिक कार्स जो हैं वो बना सकते हैं, बनाई कुछ बन गई हैं, कुछ जो हैं लेकिन प्रैक्टिकली वो फिजिबिलिटी उनकी नहीं है कि वो रोड्स पे चल सकें या हम उन्हें नॉर्मली जो है वो चला सकें ऐसे। लेकिन electric car do exist and they are working, not very common but they are working. The houses and flats, ये हो गया नहीं बेटे। The new cars will not be suitable for travelling long distances, yes true, क्योंकि इलेक्ट्रिक कार्स जो होती हैं वो ज़्यादा डिस्टेंस कवर नहीं करती क्योंकि उन्हें चार्जिंग की ज़रूरत पड़ती है, वो चार्जिंग पे चलती हैं, तो जब उनकी चार्जिंग ख़त्म हो जाएगी, जैसे लाइक मोबाइल एंड लैपटॉप की चार्जिंग ख़त्म हो जाती है तो वो काम करना छोड़ देते हैं, बंद हो जाते हैं। ऐसे ही जो आपकी इलेक्ट्रिक कार्स होंगी जब उनकी चार्जिंग ख़त्म हो जाएगी तो फिर आपको उन्हें रिचार्ज करना पड़ेगा, तो उसके लिए फिर वो ज़्यादा डिस्टेंस कवर नहीं कर सकती हैं। Houses and flats will be bigger in future, no false. हमने भी पढ़ा कि हाउसेज और फ्लैट्स होंगे वो स्मॉलर हो जाएंगे, स्मार्टर हो जाएंगे लेकिन साथ में स्मॉलर भी, बिगर नहीं। It will be possible to receive your medication without a nurse in future, yes true, क्योंकि हमारे स्किन के अंदर जो चिप होगी वही डिटेक्ट कर लेगी कि हमें किस मेडिसिन की और कितने टाइम बाद ज़रूरत है।
Now complete sentences the words from the text. ये हमने टेक्स्ट में से ही ढूंढने हैं। तो the spacecraft circled on the on circle the earth in an orbit. ओ यहाँ पे हमें हिंट मिला हुआ है तो यहाँ पे ऑर्बिट आएगा। Computers can examine lots of scientific data in a very short time. Things that are the same shape and size can be stacked, S T A C K D, stacked on top of each other. जैसे हम घरों में एक तरह की जो चीज़ें होती हैं उन्हें एक दूसरे के ऊपर ढेर लगा लेते हैं, तो बिल्कुल वैसे ही जो चीज़ें जिनका साइज़ और शेप सेम होती है हम उन्हें स्टैक कर सकते हैं, एक के बाद एक उन्हें ऊपर नीचे करके रख सकते हैं। You sit on a dash dash during the day, sofa bed पे हम बैठते हैं दिन टाइम पे, and turn it into a bed at night, तो रात को इसे बेड में कन्वर्ट कर लेते हैं। <clears throat> आगे है smart can mean well dressed और it can mean intelligent. Smart का मतलब आपके पास वेल ड्रेस्ड भी हो सकता है और इंटेलिजेंट भी हो सकता है। You are looking smart, smart मतलब क्या है, आप वेल ड्रेस्ड लग रहे हो, और you are very smart, आप बहुत इंटेलिजेंट हो, तो दोनों इसके मीनिंग्स हो सकते हैं। A sensor is a small piece of equipment that notices changes in light, temperature and movement. तो सेंसर क्या होता है, एक छोटी सी चिप होती है जो डिटेक्ट करती है अगर लाइट में कोई चेंज हो या आपके पास टेम्परेचर में कोई चेंज आए या मूवमेंट में कोई चेंज आए तो वो डिटेक्ट करके आपको बता देती है। जैसे हमने बात की थी कि जो ग्रॉसरी शॉप्स होती हैं उनके ऊपर सेंसर लगे हुए होते हैं, तो सेंसर्स जो होते हैं हमारे पास वो डिटेक्ट करते हैं कोई भी चेंज अब लाइट में, मूवमेंट में या होता है। आगे हमारे पास है a dose of medicine is the right quantity of medicine that you take. Dose basically खुराक को कहते हैं, ठीक है, या अमाउंट ऑफ मेडिसिन जो हमें चाहिए होती है टाइम पे। Global warming is the increase in temperature of our air on planet earth. हमारी ज़मीन पर जो हमारी हवा का टेम्परेचर बढ़ रहा है इसको हम क्या कहते हैं, global warming. G L O B L, global warming. यहाँ पे आपको अगर नज़र आ रहा है तो आप ये वीडियो पॉज करके देख लीजिएगा, ये सारे आपके पास यहाँ हैं, और अदरवाइज़ आपको ये खुद भी अ, मिल जाएंगे जो हमने रीडिंग की उसमें से अ, आते होंगे। अच्छा जी बेटे, अब नेक्स्ट लेसन पे आते हैं हम।
बेटे इसका जो क्वेश्चन नंबर थ्री है ना, ये हमारे सिलेबस का पार्ट है। Lesson number four, unit number twelve, page number sixty four, question three is included in our syllabus. So question number three says, check the meaning of unknown words in the dictionary on page 121 to 127, then complete sentence with the words from the box. जो हमारे पास ये वर्ड्स दिए हुए हैं, अगर ये हमारे लिए अननोन है, हमें ये नहीं पता, तो हमने क्या करना है, इनका पीछे दिए गए या आगे आपके पास डिक्शनरी पेजेस हैं वहाँ पे इनके मतलब लिखे हुए हैं बुक के एंड पे, वहाँ से इनका मतलब देखें और इनको फिर जो नीचे एट लाइंस दी हुई हैं इनके अंदर फिल इन the blanks जो है हमने वो फिल करनी है।
तो एथलेटिक्स क्या होता है बेटा? ये फील्ड स्पोर्ट्स होती हैं, जैसे फील्ड के अंदर जो भी स्पोर्ट्स होती हैं, जैसे क्रिकेट हो सकती है आपके पास, जंपिंग हो सकती है, रनिंग हो सकती है, जो आप फील्ड में करते हैं उसे एथलेटिक्स कहते हैं। कार्ड्स ताश पत्तों को कहते हैं, जो कि गेम होती है, आपने देखी होगी अक्सर। ड्रॉट्स जो है ये भी एक गेम ही है। मैथमेटिक्स मैथ्स को कहते हैं, मीज़ल्स खसरे को कहते हैं जो निकल आता है बच्चों को वायरस की वजह से। और न्यूज़ जो होती है हमारे पास वो ख़बर होती है। फिज़िक्स जो होती है आपके पास बुक है आपकी। और रेबीज़ जो है वो कुत्ते के काट लेने से हो जाती है, उसके अंदर वायरसेस होते हैं, उनके काटने से रेबीज़ हो जाती है। तो इन वर्ड्स को हमने अपने सेंटेंस में यूज़ करना है। तो सबसे पहले dash is one game that you can play if you are ill in bed. तो कार्ड्स एक ऐसी गेम है जो आप अगर बेड पे भी होंगे तब भी खेल सकते हैं, राइट? आप क्योंकि एथलेटिक्स तो नहीं कर सकते। और जहाँ पे गेम्स की बात हो रही है तो ड्रॉट्स जो है वो भी आपके पास चेस की तरह की गेम होती है, वाइट और ब्लैक पे आप स्क्वेयर्स पे खेलते हो उसको, तो वो भी लाइक फील्ड गेम ही है, कंसिडर कर सकते हैं हम उसको। अच्छा जी, उसके अलावा आपके पास न्यूज़ द सेकंड लाइन है the good dash is that you got good marks in the test. तो आपके पास अगर टेस्ट में अच्छे मार्क्स आए तो ये क्या है? गुड न्यूज़। थर्ड है dash is a healthy sport and includes running and jumping. तो वो हमारे पास एथलेटिक्स एक हेल्दी स्पोर्ट है जिसके अंदर रनिंग और जंपिंग वगैरह आ जाती है। We learn about heat and light when we study physics. Physics के अंदर हम लाइट और हीट को, उनके फिनोमेना को, उनकी प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करते हैं। The subject of dash includes arithmetic and geometry. Arithmetic और ज्योमेट्री जो हमारे पास कहाँ आती है? मैथमेटिक्स में आती है, मैथ्स में आती है। Dash like chess is played on a board with sixty four black and white squares. आपके पास जो ड्रॉट्स है ये गेम है जो आप ब्लैक एंड वाइट स्क्वेयर्स पे खेलते हैं, चेस की तरह की होती है। Next is if you are ill with dash you have small red spots on your face and body. अगर आपको मीजल्स है, M E A S L E S measles हैं, तो आपकी बॉडी पे और फेस पे स्मॉल रेड स्पॉट्स दाने दाने से और निशान पड़ जाते हैं। Dash is a dangerous disease that you can catch from the sick dogs. जो बीमार डॉग से आपके पास जो बीमारी लग सकती है वो क्या होती है? रेबीज़। ठीक है, क्लियर है? तो यहाँ तक आज हमारा लेसन था, पिछले यूनिट की एक्सरसाइजेज और ये वाली, और ये आपको आनी चाहिए अपनी नोटबुक पे, मुझे शाम को आप लोगों ने चेक करवानी है। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।